So Canada work visa without LMIA, no fund requirement, no else requirement and no any higher qualification requirement. अगर आपके पास ये नहीं भी है, you can apply for Canada work visa. बिल्कुल गाईज, आज इस वीडियो में इसी topics के ओपर बात करेंगे कि कैसे, क्या हम apply कर सकते हैं, अगर apply कर सकते हैं, तो कैसे? अगर नहीं apply कर सकते हैं, तो हमने तो ऐसी इतनी सारी वीडियो देखी हैं, यूट्यूब पे, जिसमें अलग-अलग यूट्यूबर भाई, जो एजेंट्स में हैं, वो भी यहीं guide करते हैं, कि apply किजे, without LMIA, without us, no funds requirement, अगर दस्मीब भी की है, तब भी apply किजे. तो आज इस वीडियो में उन सभी एजेंट्स की पोल खोलेंगे, कितना इसमें reality है, क्या सचाई है, वीडियो को अन तक देखना है, चैनल को like, subscribe, and bell icon को दवाला मत भूलना, मेरे latest vlog and videos के लिए, करते हैं, start, so Canada की जो federal government है, उन्होंने एक program को launch किया था, जिसका नाम है IMP, International Mobility Program, बहुत सारे एजेंट्स ने इस program की जो actual reality है, वो ना बताते हुई, कुछ और ही reality आपके सामने पीश की है, ठीक है, और आप उसी को ही बिलकुल सच समझ बैटे हैं, ठीक है, क्या है वो आज हम इस वीडियो में जाने हैंगे कि IMP क्या है, what the exact meaning of IMP, उसके बाद federal government ने ये प्रोग्राम को launch क्यों किया, क्या objectives हैं इसके, after that, best point of IMP, अगर आपने, अगर आप Canada का वर्क वीजा इस प्रोग्राम के तुरू अप्लाई भी गरते हैं, तो क्या reason है, आप इसी प्रोग् benefits हैं, कौन-कौन इस प्रोग्राम के तुरू Canada work visa apply कर सकता है, after that, ये कैसे काम कर सकता है, उसके बाद हम बात करेंगे, कितना खर्चा आता है, अगर हम इस प्रोग्राम के तुरू Canada work visa apply करते हैं, और last में सबसे important चीच, जितने भी मेरे Indian बाई हैं, पाकिसान से हैं, अफगान नेपाल, भुटान, फिलिपीन्स, या दोबई, किसी भी कंट्री से हैं, अगर वो apply करते हैं, क्या वो apply कर सकते हैं, अगर apply कर सकते हैं, तो उनकी लिए क्या तरीका है, so IMP एक ऐसा प्रोग्राम है, जो Canadian employers को allow करता है, कि आप foreign skilled जो worker हैं, आप उन्हें कॉल करें, आप उन्ह आए, issuing the job offer, it doesn't means कि वो candidate, जो applicant है, वो सारे Canada में ही होने चाहिए, even world के किसी भी देश में है, अगर वो skilled worker हैं, तो आप उन्हें कॉल कर सकते हैं, IMP program ये कहता है, federal government ने इस program को launch क्यों किया, तो basic उनका purpose था, कि maximum से maximum skilled जो worker हैं, उनको Canada में call किया जाए, ठीक है, जो यहाँ पर employment है, वो generate कर सकें, जो यहाँ पर employer को, employees की जरूरत है, skilled employees की, उनकी tendency को fulfill किया जा सकें, और सबसे important चीच, IMP program में, federal government का ही रोल है, इसमें ना तो कोई ESDC department का रोल है, कि हमें लीमिया इशू करना पड़ेगा, 45-6 दिन लगेगे हमें LMIA को इशू करवाने के लिए, उसके बाद जाके हमें LMIA मिलेगा और हम processing स्टार्ट करेंगे, काइस बिल्कुल भी नहीं, इसमें ना तो ESDC department का कोई रोल है, ना ही कोई provincial government का, ठीक है, डिरेक्ली IRCC इसे regulate करता है, यह process बहुत easy है, बहुत simple है, less time consumable है, money saving है, और सबसे important चीज कि अगर आप IMP के थरू Canada का work visa apply करते हैं, तो hardly two weeks का time लगता है इसमें, रादर देन कि अगर आप किसी LMIA के थरू apply करते हैं, IMP program is LMIA exam, इसमें आपको सिर्फ job offer चाहिए, अगर आपके पास job offer है, जो can put your application to IRCC portal for Canada work visa application, ना, कौन कोण apply कर सकते हैं, कई सबसे पहला category में आते हैं, वो students चो Canada में DLI, approved colleges and universities में पढ़ रहे हैं, जैसे वो अपनी study complete करते हैं, उनके पास post study work permit rights होते हैं, so, वो IMP के तरू apply करके, अपना work visa जो है, वो ले सकते हैं, यही पहला category, ना, दूसरी category में बात करते हैं, कैनडा की कुछ countries के साथ agreements चलते हैं, जो भी कैनडा की border countries है, like USA and Mexico, so, USA and Mexico के साथ बहुत अच्छे relation है, trade यह वेपार कह सकते हैं, बहुत अच्छा चलते हैं, जो एक तूसरी की economy को develop करते हैं, so, इन तीनों countries के भी एक agreement है, so, अगर जिनके पास USA की citizenship है, यह मेक्सिको की citizenship है, तो वो Canada में आके, आई-ए-ए-ए-ए-पी के तूब वर्कपर्मन अप्लाई कर सेप्ट हैं, but make sure उनके पास कोई न कोई स्किल होना चाहिए, so, आई-ए-ए-ए-ए-ए-पी के लिए जो तीसरी category है, उसे कहते हैं, international experience class, it is a part of express entry, बहुत सारी countries हैं, like, सारी European countries, Australia, New Zealand, UK, so, यह कुछ ऐसी countries हैं, अगर आप इन countries के citizenship हैं, तो आप के पास skill होना जरूब बहुत जुरूरी है, आप without any LMIA, जो बॉफर ले सकते हैं थ्रू आई-ए-ए-ए-पी प्रोग्राम, so, आई-ए-ए-ए-ए-पी कैसे काम गरता है, सबसे पहले आप जिस भी employer के थ्रूप, जो बॉफर एप्लाई करते हैं, उसका IRCC पोर्टल में एकाउंट होना चाहिए, अगर वो उसका एकाउंट है, तो आपकी application जो है, जो आपका वो जो बॉफर है, वो पहले इशू करता है, और उसको IRCC की पोर्टल में समिट करता है, जिसकी जो फीस है, वो पे करता है 230 कैनेडियन डॉलर, यह आपको फीस नहीं पे करनी परती, यह आपका employer खुद पे करेगा 230 डॉलर, जो बहुत ही एकनॉमिकल है, as compared to issue the LMI, because जो LMI की फीस है, that is approximately 1000 कनेडियन डॉलर, तो जैसी वो application, जैसी वो जो बॉफर जो है, वो IRCC पोर्टल पे पूट करता है, तो उसकी regulation चलती है, जब approval हो जाती है, तो वो जो बॉफर के साथ, आपको 7 digit का employment number इसू करती है, अगर आपकी application approval हो जाती है, तो जो IRCC है, वो आपके job offer के साथ, 7 digit का employment number इसू करती है, जो की आपका employer, job offer प्लस वो employment जो number है, वो आपको देता है, अगर आप outside Canada हैं, तो आपको एक LOI, जिसे हम कहते हैं, letter of introduction, वो आपको इशू कर दिया जाता है, आपको वो letter of introduction के साथ, और जो भी spotting documents है, उसके साथ travel करना होता है, जैसे आप Canada पहुंच जाते हैं, तो आपको जो है वो work permit, वो आपको इशू किया जाता है, तो यहां पर एक शीश का दियान रखना, letter of introduction, it doesn't mean कि आपके पास वीजा है, वो आपका वीजा नहीं है, आपको letter of introduction के साथ, वीजा के लिए एप्लाई करना है, आपका वीजा मिल जाएगा, और उसके बाद आपको जो work permit है, वो आपको कैनड़ा में ही मिलेगा, जैसे आप Canada का border जो है, वो cross करते हैं, so यह सारी जो information है, वो आपको agent लोग बिल्कुल भी नहीं बताते हैं, ठीक है, now हम बात करते हैं, जो भी मेरे बाई लोग हैं, क्या वो Canada का work visa, IMP के तुरू apply कर सकते हैं, guys, कैनड़ा के लिए, अगर आप IMP के तुरू apply करना चाहते हैं, तो एक program ह जिसे हम कहते हैं, intra transfer company, ठीक है, it means कि आपके पास job होनी चाहिए, ऐसी company में, जिसकी already sub branches, Canada में या other countries में हैं, तो आप वहाँ पर visit visa या work visa के लिए जा सकते हैं, आपकी company आपको अलाओ करती है, कि हम अपने employees को इस purpose के लिए, Canada में या किसी भी country में बेज रहे हैं, तो Otherwise, there is no any another option for all my brothers to apply Canada work visa through IMP program, so ये सबसे बड़ा hype है, एक myth है, जो agents create करते हैं, जो आपको complete information नहीं देते, एक चमकता title है, कि without LMIA, without fund, no ALS, no NE, experience, no NE, higher education, you can apply, guys, पहले सोचिए, समझिए, कि actual program है क्या, उसके बाद ही कोई decision लेजिए, so बहुत सारे मेरे भाई हैं, जो बैचलर्स हैं, वो इंडिया में काम करते हैं, या काम कर रहे हैं, जब वो ऐसी ads, जो हमें डिस्टेक करती हैं, कि yes, Canada का work visa के लिए apply करना चाहिए, तो वो एक जब दम से हिल जाते हैं, तो अपना जो focus है, जो अभी काम कर रहे हैं, वो वहाँ पर ना लगाके, सिधा एजेंट के पास चले जाते हैं, कि कि जो एजेंट आपको proper information नहीं देता, मिस गाइड करता है, और वहाँ पर दिक्कत आ जाती है, बहुत सारी वीडियो में मुझे comments के लिए चाहिए, तो guys, मैं आपको यह advice करूँगा, आगर आप इंडिया में काम कर रहे हैं, अगर आप एक अच्छी salary अन कर रहे हैं, go for Canada for work visa, but apply करने से पहले, knowledge green कीजिए, उसके बाद या pageant के पास जाहिए, ताकि वो आपको misguide ना करें, So I hope, आपको IMP program के बारे में अभी कोई question नहीं होगा, जिन भी viewers ने ये वीडियो अन तक देखिया है, मुझे नहीं लगता कि कोई question होगा, अगर कोई question है भी, तो आप please comment section में अपनी query drop रहे हैं, मैं आपको answer करूँगा, So इस तरह की वीडियो देखने के लिए चानल को like, subscribe and बाल icon को दुबाना जूश मत बूला, So guys मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए, thank you, bye